इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे अबाउट टॉपिक ऑफ एलेक्टिक फील्ड ऑन दी आक्सेज ओफ चार्ज रिंग सो सबसे पहले हमारे पास क्या होगा एक चार्ज रिंग होगी यह सर्किलर रिंग है हम इसको ऐसे एंगल पर देख रहे हैं इसलिए हमें यह ओवल शेप में दिखाई दे रही है ठीक है यह इसका सेंटर होगा ओ हम माल लेते हैं इस रिंग का जो रेडियस है वो है कैपिटल आर एंड सपोस करिये पॉजिटिव चार्ज जो है वो इस रिं पे युनिफॉर्मली डिस्टिब्यूटेड है अब एक्सेस जो रिंग की होगी वो यह होगी ठीक है इस एक्सेस पे कोई भी पॉइंट पी है इस पॉइंट पी पे हमें इस रिंग के उपर जो चार्ज है इस चार्ज की वजह से जो नेट फील्ड लग रही है उसे कैलकुलेट करना है तो हम कैसे करेंगे हमेशा की करना है सबसे पहले एक small length dl कट करनी है small length dl पे small charge होगा dq मान लेते हैं इस overall ring पे capital q चार्ज है और इस small length dl पे charge है small dq तो small charge की वज़े से इस point p पे small field लग रही होगी सिबसे पहले मैं इसको इस point p से join कर दूँगी कि अब field जो होगी वह रेडिया से outward लग रही होगी small field होगी d e कि मान लेते हैं कि यह point p के साथ यह line angle theta सब्टेंड कर रही है तो अगर यह angle theta होगा तो यह angle भी theta होगा क्योंकि दोनों vertically opposite angles है अब यह d e component है theta की direction में इसका component होगा d e cos theta और इसके 90 degree के angle पे इसका component होगा d e sin theta right components में हमने पहले भी तोड़ा हुआ है right fields को तो यह हमारे लिए easy part है करने के लिए क्योंकि हम बहुत बार कर चुके हैं अब similarly हमें क्या करना है जैसे हमने यहाँ पे एक small length dl cut की थी हमने यहाँ पे भी small length dl cut करनी है जिसपे small charge है d q यह भी angle theta ही subtend कर रही है point p पे जैसे यह length कर रही थी dl तो यह भी angle theta ही होगा इस small charge d q की वज़ा से point p पे small field होगी d e right यह angle theta है तो यह भी theta होगा vertically opposite angles है यह दोनो तो यह भी theta होगा I hope इतना part clear है आप लोगों को कि सबसे पहले हमें यहाँ पे small length dl cut करनी है जिसमें charge d q होगा इस small charge की वज़े से इस point पे small field लग रही होगी d e इस direction में radially outward की positively charged है इसके components होगे theta की direction में d e cos theta और perpendicular d e sin theta similarly हमें यहाँ पे भी एक length cut करनी है small length dl जिसमें small charge होगा d q इस small charge की वज़े से इस point p पे कुछ field experience हो रही होगी d e इसका theta की direction में component होगा d e cos theta और 90 degree पे होगा इसका component d e sin theta जैसे हमने यह दो components बना है similarly हम बहुत सारे ऐसे दो consecutive components बना सकते हैं तो हर component में हमें यही कुछ ऐसे ही कुछ देखने को मिलेगा जिसमें यह जो sin theta वाले components होगे एक दूसरे को cancel out कर रहे होगे और जो net field होगी वो हमें मिलेगी इन cos वाले components की वज़े से जो add up होके हमें net electric field देंगे तो basically जो हमें d e मिलता है d e क्या होगा हमारा one by four by epsilon not charge by distance square तो हम मान लेते है distance कितना है इस charge के point P से मान लेते है small r है और point O का point P से जो distance है horizontal distance है small x right so यहाँ पे जो distance हाएगा वो यह वलाएगा होगा small r square तो अब मैं d e is equal to यह one by four by epsilon not को अब मैं आगे से k e लिखूंगे just for simplicity तो यह हो जाएगा k e into d q by r square और हमने क्या discuss कर लिए कि जो net electric field आएगे हमारा पस वो होगी सिरफ in cos components की वज़े से क्योंकि sign components एक दूसरे को cancel out कर रहे होंगे तो हमारा पस e net जो आएगी वो आएगी integration of d e cos theta components सारे cos theta के components को अगर हम integrate कर देंगे तो हमारा पस net electric field आजाएगी तो अब हमें basically e net ही निकालना है तो e net क्या होगा हमारे पस integration of d e cos theta d e की value हम यहाँ से substitute कर देंगे तो हमारे पस हाएगा integration of k e d q by r square into cos theta अब यहाँ पर k e constant है angle भी constant है ठीक है small r यह जो distance है क्योंकि point p भी fixed है ring भी fixed है इनके बीच का यह distance भी fixed होगा small r constant रहेगा इसका ring का radius r भी fixed रहेगा यह वाला distance जो होगा point p का center से वो भी fixed रहेगा तो यह तीनों ही distances constant रहेंगे तो हमारे पस variable क्या होगा d q इस d q को small small charges के components है d q इन सब को जब हम integrate करेंगे तो overall charge मिलेगा हमें overall charge क्या है इस ring के उपर capital q तो जब हम d q को integrate करेंगे overall ring के लिए तो हमें क्या मिलने वाला है k into cos theta इसको integrate करके हमें eventually capital q e मिलने वाला है अब next काम क्या होगा अब हमें यह triangle देखनी है इसको मैं नाम देरी हूँ point a तो अब हमें यह triangle देखनी है o pa वली इसमें यह वाल angle होगा 90 degrees का right तो अब हम यहाँ पर पाइथागोरस theorem यूज कर सकते हैं तो यूजिंग पाइथागोरस theorem hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square तो यहां से r की value आजेगी हमार पास root under r square plus x square right और एक और इसी triangle में cos theta की value id वो आएगी x by r right cos theta की इस value को हमें यहाँ पर substitute करना है तो यह आजेगा k e into x by r into q अब हमें क्या करना है आर की value हमें यहां से substitute करनी है यहाँ पर ठीक है तो हमार पास क्या जाएगा k e into x into q by r square plus x square root under okay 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 हम r square को तो बाहर निकालना भूली गए हमने discuss कर लिया कि यह constant है पर हमने constant को बाहर निकाला तो यह r square यहाँ पर आएगा right हर जगा पर होगा यहाँ पर r square तो r square into r क्या हो जाएगा r cube इसको यहीं पर बढ़ा दे के into x into q by r cube right अब r की value हमने डाल दी root under r square plus x square इसकी cube है तो इसकी power में 3 आजाएगा right i hope this is clear कुछ नहीं किया हमने r square into r केतना हो जाएगा r cube r cube में हमने बस small r की value जो है वो यहाँ पर substitute कर दिया है ठीक है इस value को यहाँ नहीं यहाँ पर substitute कर दीजे ठीक है r की value हम यहाँ पर यह डाल देंगे just यह वाला expression इसमें change हो जाएगा जब हम small r की value यह डाल देंगे अब हमें क्या करना है k e into x into q divided by root का मतलब क्या होता है power में 1 by 2 तो यह जाएगा r square plus x square की power 1 by 2 hold to the power 3 तो यह जाएगा r square plus x square to the power 1 by 2 hold to the power 3 अब हमें क्या मिल जाएगा e net is equals to k e into x into q by r square plus x square 1 by 2 multiplied by 3 power में आजाएगा 3 by 2 right तो यह हमार पस e net आजाएगा तो just हमने कुछ नहीं किया e net हमें पता था वो क्या है integration of cos components of electric field तो हमने क्या किया d e की value यहाँ पे substitute की then हमने cos theta की value यहाँ पे substitute की then हमने r की value small r की यह वाली जब value हमने यहाँ से find out की थी उस value को हमने यहाँ पे substitute कर दिया यहाँ पे बस कुछ नहीं क्या powers को multiply कर दिया e net की value हमार पस आगी है यह हमार पस net electric field आई है इस point p पे right due to this charged ring अब हम next video में discuss करेंगे कुछ special cases उन special cases में क्या होगा अगर यह point p बहुत far away हो तो अगर यह point p इस point o पे coincide कर जाए तो और भी बहुत और एक और case होगा हमार पस की maximum field intensity किस point पे मिलेगी कहां पे maximum field experience हो रही होगी यह सब कुछ भी हम next video में discuss करेंगे तो I hope यह वाला part आपको clear हो गया है next video इसी की continuation होगी जिसमें हम इसके special cases को discuss करेंगे I hope यह video आपके लिए helpful रहा होगा so so far that's it for this video thank you so much for watching